आइए तो आज से हम नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे, ठीक है। इस टॉपिक का नाम है river. क्या नाम है? river. तो प्रायद्वीपीय पठार मैंने पिछले lecture में पढ़ा दिया है। अगर आपने प्रायद्वीपीय पठार नहीं देखा है, डायरेक्ट आप river पे आ रहे हैं तो आप गलती कर रहे हो, ठीक है। आप पहले कहाँ जाइए, पहले प्रायद्वीपीय पठार देखिए, प्रायद्वीपीय पठार को पूरा अच्छे से समझिए, तब आप river पे आइए, ठीक है। तो हम आज river स्टार्ट करने वाले, ठीक है। तो river को हम दो पार्ट में पढ़ने वाले, एक हिमालय river और एक प्रायद्वीपीय river. एक्चुअली भारत में दो ही प्रकार के river होते हैं, एक हिमालय river और दूसरा प्रायद्वीपीय river, ठीक है। इस तरह के दो river हैं। तो फर्स्ट हम क्या पढ़ेंगे, प्रायद्वीपीय river, सॉरी हिमालय river पढ़ेंगे। हिमालय river में हम तीन river के बारे में पढ़ेंगे। पहला होगा सिंधु, दूसरा होगा गंगा, तीसरा होगा ब्रह्मपुत्र, ठीक है। ऐसे तीन river हम पढ़ने वाले हैं कहाँ, हिमालय river में, क्योंकि हिमालय में यही तीन प्रमुख river फ्लो करती हैं। पहला river कौन सा है? पहला river Indus river, Sindhu river, दूसरा गंगा, तीसरा ब्रह्मपुत्र। ऐसे तीन river के बारे में हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। चलो तो सबसे पहले पॉइंट हम डालते हैं, हम क्या पढ़ने वाले हैं, Sindhu river. तो Sindhu river के पहले हम थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देख लेते हैं कि हम क्या समझने वाले हैं इसमें, ठीक है। तो मैप में बना क्या है एक्चुअल में ये देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हो ये इंडस river फ्लो कर रही है, ठीक है। इंडस river मानसरोवर के चेमायुंगडुंग ग्लेशियर से निकलती है और जम्मू कश्मीर में फ्लो करते हुए कहाँ जाती है, पाकिस्तान में। ये क्या है हमारा पूरा पाकिस्तान, पाकिस्तान में मिठानकोट में जाके मिल जाती है, ठीक है। कहाँ जाके मिल जाती है, मिठानकोट में जाके मिल जाती है। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं ये इंडस river हो गया, ये झेलम, ये चिनाब river, झेलम यहाँ से स्टार्ट है और यहाँ पे आते हुए कुछ देर बॉर्डर के ऊपर क्या करती है, वो फ्लो करती है और फिर यहाँ से होते हुए ये साइड पे जाके चिनाब से मिल जाती है। चिनाब river यहाँ से निकलती है हिमाचल प्रदेश से, कुछ दूर फ्लो करते हुए वो भी कहाँ जाती है, पाकिस्तान में। उसी तरह से हमारा रावी और ब्यास river भी एक ही दर्रे से निकलती है और जाके कहाँ, पहले रावी river कहाँ मिलती है, चिनाब में, और फिर ब्यास river कहाँ जाके मिलती है, चिनाब में, ठीक है। और ये river फाइनली कहाँ के मिलती है, मिठानकोट में। तो मिठानकोट में कौन सी दो river मिलती है, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो बताइए कि मिठानकोट में कौन सी दो river मिलती है, तो पहला इंडस river और दूसरा चिनाब river, ठीक है। तो इंडस की सहायक नदियां, इंडस की सहायक नदियां ये सारी river हो जाएंगी, झेलम, चिनाब, रावी, सतलुज, ब्यास। झेलम, चिनाब, रावी, सतलुज, व्यास, ठीक है। इस तरह से पांच river है। ये किसकी सहायक नदियां हैं, Sindhu river की और चिनाब river की, ठीक है। अगर एग्जाम में पूछा जाता है कि सबसे लंबी इंडस river की सबसे लंबी सहायक नदियां कौन सी है, सहायक नदियों का मतलब ट्रिब्यूटरी होता है, ट्रिब्यूटरी रिवर्स मतलब क्या होता है, जो सहायता करती है फ्लो करने में, ठीक है। तो इंडस को फ्लो करने में सहायता कौन करता है, ये सारी river, ठीक है। तो इंडस की सहायक नदियां हो गई ये सारी, ठीक है। और अगर चिनाब की सहायक नदियां पूछी जाए तो रावी, व्यास, झेलम, ठीक है, ये सारी सहायक नदियां किसकी है, चिनाब की, ठीक है, सतलज भी है। तो टॉपिक वाइज हम पढ़ते हैं, एक एक देखेंगे कि इनकी खासियत क्या है, वो कहाँ से ओरिजिन करते हैं और कहाँ तक फ्लो करते हैं। इस इंडस river को पूरी तरह से समझ लेते हैं कि उनकी सहायक नदियां कौन कौन सी है, कौन से दाएं तरफ से मिलते हैं, लेफ्ट से मिलते हैं, कौन से राइट से मिलते हैं, ये सारी चीजें हम यहाँ पे देखने वाले हैं, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। हेडिंग डालिए Sindhu river, ठीक है। Sindhu river हम स्टार्टिंग से करते हैं। Sindhu river, Sindhu river, Sindhu river यह मानसरोवर। अब देख लो यहाँ पे मानसरोवर झील से तीन नदियां निकलती हैं, एक सतलुज river, एक Brahmaputra river और एक इंडस river, Sindhu river, ठीक है। ये कौन सी river है, ब्रह्मपुत्र, ठीक है, Brahmaputra river, ये Brahmaputra river है, ये सतलुज river है और ये इंडस river है। इंडस river लिखिए पहला पॉइंट, इंडस river यह मानसरोवर के चेमायुंगडुंग ग्लेशियर से निकलती है। कहाँ निकलती है? चेमायुंगडुंग ग्लेशियर से निकलती है। जम्मू कश्मीर में देखो यहाँ पे दो, मैंने ट्रांस हिमालय जब पढ़ा था तो मैंने आपको बताया था तीन, ठीक है, काराकोरम, लद्दाख और झांस्कर। काराकोरम, लद्दाख और झांस्कर, ये तीन श्रेणियां पाई जाती हैं, ठीक है। तो काराकोरम, लद्दाख और झांस्कर के बीच में से होते हुए, ये भी एग्जाम में पूछे जाते हैं कि बताइए इंडस river किन दो श्रेणियों से होकर गुजरती है, तो लद्दाख और झांस्कर से होते हुए फिर कहाँ जाती है वो, पाकिस्तान में मिठानकोट में, ठीक है, पाकिस्तान में अपना पानी गिरा देती है, अरब सागर में मिल जाती है, ठीक है, पाकिस्तान में चली जाती है। तो इंडस river कहाँ से निकलती है, चेमायुंगडुंग ग्लेशियर से, मानसरोवर के चेमायुंगडुंग ग्लेशियर से निकलती है और लद्दाख और झांस्कर में फ्लो करते हुए पाकिस्तान में चली जाती है, ठीक है। आगे चलते हैं, यहीं पे लेह river है, ठीक है। ऐसा पूछा जाता है एग्जाम में, बताओ लेह झील कहाँ पे है, तो लेह कहाँ पे है, कौन सी river ऐसी है जो लेह के निकट से होकर गुजरती है, तो वो कौन सी river है, Indus river. Indus river Leh river के निकट से होकर जाती है, ठीक है। लेह river कहाँ है, जम्मू कश्मीर में, ठीक है। तो ये पॉइंट आप याद रखेंगे, इंडस river, ठीक है। तो ये इंडस river की क्या हो गई इंट्रोडक्शन इंडस river का। इंडस river की सहायक नदियों के नाम देख लेते हैं। इंडस river की सहायक नदियां कौन कौन सी है, झेलम, चिनाब, रावी, सतलज, व्यास। इसको लिखना है, ठीक है, लिख लो इसको। तो इंडस river की सहायक नदियां कौन कौन सी है, अभी अगला पॉइंट लिखो, इंडस की सहायक नदियां कौन कौन सी है, झेलम, चिनाब, रावी, व्यास, सतलज, ठीक है। अब ये देख लिया हम लोगों ने, ठीक है।
सतलुज river देखते हैं। सतलुज river कहाँ से निकली है? सतलुज river मानसरोवर झील के राकस ताल से निकलती है। मानसरोवर झील से राकस ताल से निकलती है और हिमाचल प्रदेश में बहते हुए पाकिस्तान, पहले ये पूर्वी पाकिस्तान था, ठीक है, पाकिस्तान में से निकलते हुए चिनाब में जाके मिल जाती है और फिर चिनाब कहाँ मिल जाती है? इंडस river से मिल जाती है, ठीक है। तो ये सतलुज हो गया। और ये कौन सी? चिनाब river है, ये रावी river है, ये ब्यास river है, ठीक है। तो ये हो गया इंट्रोडक्शन, आप समझ गए रहोगे। तो आप पॉइंट वाइज एकदम अच्छे से हम लिखने वाले हैं, ठीक है। उससे पहले हम देख लेते हैं कि हमारे भारत में कौन कौन सी river की लंबाई कितनी है, ठीक है, और कौन सी river इंपॉर्टेंट है इंडिया में, ठीक है। तो आप पहले ये लिख लीजिए, नोट करके इसको लिख लो पहला, ठीक है। पहले आप क्या लिखोगे? सबसे पहले ब्रह्मपुत्र, ठीक है। ब्रह्मपुत्र river की लंबाई कितनी है? 2900 किलोमीटर, ठीक है। ब्रह्मपुत्र river कितना लंबा है? 2900 किलोमीटर, ठीक है। ये सबसे लंबी river है, ब्रह्मपुत्र river सबसे लंबी river है, सबसे लंबी river है भारत की, ठीक है, ब्रह्मपुत्र। दूसरी Indus river, Sindhu river. Sindhu river की लंबाई कितनी है? ठीक है, 2880 किलोमीटर। ये हो गई Sindhu river, ठीक है। पहले ब्रह्मपुत्र river, फिर Sindhu river और फिर गंगा river. एक पॉइंट Sindhu river में लिख लेना, Sindhu river भारत की दूसरी सबसे लंबी river है, ठीक है। गंगा river कितनी है? 2525 किलोमीटर। चौथी कौन सी है? गोदावरी, ठीक है। हाँ, तो गोदावरी की कितनी है? पहले मैं नाम लिख लेता हूँ, ठीक है। पहले है ब्रह्मपुत्र river, ब्रह्मपुत्र river आपने देखा, ठीक है, Sindhu river देखा और फिर गंगा देखा, ठीक है। फिर यहाँ पे सतलुज आएगा, फिर गोदावरी आएगा, ठीक है। पहले सतलुज river आएगा। सतलुज river कितना लंबा है? 1500 किलोमीटर, ठीक है। फिर आता है गोदावरी, और फिर आता है यमुना, ठीक है, फिर आता है यमुना। तो गोदावरी की लंबाई कितनी है? ठीक है, 1465 किलोमीटर, और इसकी कितनी है? 1385 किलोमीटर, ठीक है। ये 1 2 3 4 5 6, ठीक है, इन 6 रिवरों का नाम आपको याद रखना है और इनकी लंबाई किलोमीटर में कितनी है पूछा जा सकता है एग्जाम में, ठीक है। तो भारत में ये 6 इंपॉर्टेंट river है, ठीक है। पहला Brahmaputra 2900 kilometre, Sindhu river 2880 kilometre, Ganga, Sutlej और गोदावरी, और फिर यमुना river, ठीक है। ये इनकी लंबाई दी हुई है। Brahmaputra river इतनी दूरी यहाँ से तय करते हुए भारत में एंट्री करता है। ये होती है बात पूरे पूरे river की कि उनकी लंबाई कितनी है। बट अगर सिर्फ भारत में लिया जाए, क्योंकि आप देखोगे Brahmaputra river पहले चाइना में बहुत ज्यादा फ्लो करती है, भारत में सिर्फ वो इतने ही डायरेक्शन में फ्लो करती है, तो ये तो बहुत ज्यादा कम हो गया, तो ये पहले रैंक पे नहीं है, ठीक है। ये तो जस्ट उनकी लंबाई बताई गई है कि ब्रह्मपुत्र कितना है, Sindhu river कितना है, गंगा पूरा ले लो तो कितना है, ठीक है, सतलुज पूरा ले लो तो आप देखते हो कि गंगा मात्र एक river ऐसी है जो बहुत ज्यादा लंबा इंडिया में फ्लो करती है, इंडस भी बहुत ज्यादा कम फ्लो करती है, इतना सा, ठीक है। तो ये सब शॉर्टेस्ट है, बट उनकी लंबाई अगर देखी जाए तो वो बहुत ज्यादा बड़ी है, ठीक है। Brahmaputra river इतना लंबा है। तो ये क्रमशः अगर इंडिया में पूछा जाए तो इस तरह से नहीं होगा, इंडिया में अलग है, बट ये पूरे हमारे इंडिया में जो भी river आती है उनके हिसाब से बताए गए हैं, ठीक है। ब्रह्मपुत्र, सिंधु, गंगा, सतलज, गोदावरी, यमुना, ठीक है। तो इसको आप नोट कर लीजिए, ठीक है। तो अब एक एक पॉइंट लिखते हैं। पहले Sindhu river आपने डाला, ठीक है। तो स्टार्टिंग में Sindhu river का पहला पॉइंट, Sindhu river पहला क्या है, आपने लिखा कुछ पॉइंट, उसके आगे कंटिन्यू कर लीजिए, ठीक है। Sindhu river की लंबाई कितनी है उसको लिख लीजिए। Sindhu river की सहायक नदियां कौन कौन सी है, झेलम, चिनाब, रावी, सतलज एंड ब्यास, उसको लिख लीजिए। वो कहाँ से निकलती है उसको लिख लिए। लेह river Sindhu river के एकदम निकट होकर गुजरती है, ठीक है। Sindhu river लेह झील के एकदम निकट होकर गुजरती है और लद्दाख और झांसकर के बीच में से होकर जाती है, ठीक है। अब झेलम, दूसरा पॉइंट लिखिए झेलम, ठीक है। सेकंड झेलम, झेलम में क्या है, झेलम पहला पॉइंट, झेलम यह बेरीनाग, झेलम यह बेरीनाग के समीप शेषनाग से निकलती है। झेलम यह पहला पॉइंट क्या रहेगा, बेरीनाग के समीप शेषनाग से निकलती है। कहां से निकलती है, शेषनाग से निकलती है। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं ये झेलम, झेलम यहाँ से निकल रही है, यहाँ पे फ्लो करते हुए यहाँ से, और फिर चिनाब में जाके मिल जाती है, ठीक है।
सेकेंड पॉइंट, झेलम यह श्रीनगर से होके जाती है। झेलम कहाँ से होके जाती है? श्रीनगर से होके जाती है। मात्र एक river ऐसी है जो श्रीनगर से होके जाती है। तो अगर एग्जाम में पूछा जाता है कि बताइए श्रीनगर से होकर जाने वाली कौन सी river है, तो उसका नाम क्या है? झेलम। दूसरा पॉइंट हो गया, ठीक है। झेलम यह मात्र एक ऐसी river है जो श्रीनगर से होके जाती है। झेलम यह श्रीनगर से होते हुए पाकिस्तान और इंडिया के बॉर्डर तक, पाकिस्तान और इंडिया के बॉर्डर पर कुछ देर तक क्या करती है? फ्लो करती है। मतलब इंडिया और पाकिस्तान के जहां बॉर्डर है उसके बीच में फ्लो करती है, ठीक है। फ्लो करते हुए और फिर कहाँ जाके मिल जाती है? पाकिस्तान में। पाकिस्तान में चिनाब river जाके मिल जाती है, चिनाब river में मिल जाती है, ठीक है। तो ये बात हो गई किसकी? झेलम की, ठीक है। झेलम की लंबाई लंबाई नहीं एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है, बट फिर भी अगर आपको पता करना है तो आप पता कर लीजिए, ठीक है। चलेगा, तो ये झेलम हो गया। आगे हेडिंग डालिए चिनाब river, ठीक है। इसके भी 3 पॉइंट हो गए। चिनाब river डालिए, चिनाब river, ठीक है। चिनाब river यह देखो, पहले एक पॉइंट और लिख लीजिए कि हिमाचल प्रदेश में 3 river फ्लो करती है। हिमाचल में कितनी? 3 river निकलती है जिनका ओरिजिन अगर पूछा जाए कि हिमाचल प्रदेश की तीन river के ओरिजिन है, कौन कौन सी river है वो, ठीक है, या उनके ओरिजिन बोल दिया और बोलेगा कहाँ पे है, तो वो भी आपको आने चाहिए, ठीक है। तो पहला, दूसरा और ये तीसरा, ठीक है। चिनाब, आपने हेडिंग क्या डाला है? चिनाब। तो चिनाब यह बारालाचाला, ठीक है, उसको मैं लिख देता हूँ, रुकिए। चिनाब पहले ओरिजिन लिख लेते हैं। चिनाब का क्या है? चिनाब यह बारालाचाला दर्रे से होके निकलती है। कहां से? बारालाचाला दर्रे से, बारालाचाला दर्रे के समीप से निकलती है, ठीक है। आप इसको लिख सकते हो बारालाचाला, यही दर्रा है हमारा हिमाचल प्रदेश का, ये दर्रा, इसी दर्रे से होके निकलती है। कुछ देर फ्लो करती है और फिर पाकिस्तान में जाके पहले चिनाब झेलम से मिलती है और फिर चिनाब यहाँ पे मिल जाती है, ठीक है। अगला पॉइंट लिखिए, रावी और सतलज, रावी और व्यास, रावी और व्यास, रावी और व्यास एक ही जगह से निकलती है, ठीक है, एक ही दर्रे से निकलती है, ठीक है। तो रावी और व्यास के लिए आप क्या लिखोगे? यह रोहतांग दर्रे से निकलती है। कहां से? ऐसे लिखिए, रावी और व्यास यह हिमाचल प्रदेश के कहां से? रोहतांग, ये भी लिखना बहुत ज्यादा जरूरी है, हिमाचल प्रदेश के रोहतांग दर्रे से निकलती है। यह रोहतांग दर्रा हिमाचल प्रदेश का, ये क्या है? बारालाचाला। यह रोहतांग दर्रे से 2 river निकलती है, एक रावी और दूसरा व्यास, ठीक है।
फिर रावी देखोगे आप कुछ देर फ्लो करते हुए कहाँ जाके मिल जाती है, चिनाब river से। और चिनाब river किससे मिल जाता है, इंडस river से मिल जाता है, ठीक है। अगर ध्यान देने वाले पॉइंट यहाँ पे ये है कि व्यास river अगर आप ध्यान से देखोगे, व्यास river अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये व्यास river यहां से निकलती है, ठीक है, कपूरथला के निकट हरिके, ये नाम याद रखना हरिके, ठीक है, कपूरथला के निकट हरिके पे जाके कहां से किसमें मिल जाती है, यहाँ पे देखो सतलज में मिल जाती है। किससे मिल जाती है, सतलुज river से मिल जाती है। कपूरथला के निकट हरिके में सतलुज से मिल जाती है और फिर सतलुज फ्लो करती है, ठीक है, सतलुज से मिल जाती है। यही मात्र एक ऐसी river है, लिखना है इसको लिख लो, मात्र व्यास ही एक ऐसी river है जो कि पाकिस्तान में फ्लो नहीं करती है, वो यहीं पे कपूरथला निकट हरिके में जाके मिल जाती है, ठीक है, कपूरथला के निकट हरिके में जाके मिल जाती है। यह पॉइंट आपको याद रखना क्योंकि एग्जाम में पूछे जाते हैं कि बताइए ऐसी कौन सी river है इंडस river की सहायक नदियां या सतलुज की सहायक नदियां जो कि कहाँ पे नहीं मिलती है, पाकिस्तान में नहीं फ्लो करती है, पाकिस्तान तक पहुंच ही नहीं पाती, तो कौन सी river है, व्यास river, ठीक है। व्यास river रोहतांग दर्रे से निकलता है और फिर कपूरथला के निकट हरिके में जाके मिल जाती है। तो ये हो गए रावी और व्यास। अब हेडिंग डालिए Sutlej river. Sutlej river, Sutlej river Mansarovar झील के राकस ताल से निकलती है, ठीक है, राकस ताल से निकलती है सतलुज river, या मानसरोवर के राकस ताल से निकलती है और इंडिया में हिमाचल प्रदेश में एंट्री करती है। हिमाचल प्रदेश में एंट्री करने के बाद वो पहले कपूरथला के निकट हरिके में व्यास से मिलती है और फिर चिनाब से मिलती है, और फिर चिनाब कहाँ जाके मिलता है, मिठानकोट में इंडस river से मिल जाती है, ठीक है। चलिए, तो ये हो गए सतलुज river, ठीक है। सतलुज river की लंबाई कितनी है वो आप लिख सकते हो, ठीक है, वो मैंने पहले बता दिया है, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स किसके हो गए ये। अब Brahmaputra river आप देख लेते हैं क्योंकि ब्रह्मपुत्र में अलग से ही पढ़ाऊंगा, बट इसमें भी थोड़ा सा हम देख लेते हैं। Brahmaputra river मानसरोवर झील से निकलती है, कुछ देर फ्लो करती है, यहाँ पे इसका नाम सांगपो हो जाता है चाइना में, इंडिया में एंट्री मारती है, एक दर्रा है यहाँ पे, ठीक है, इस दर्रे से ये एंट्री में वो दर्रा क्या है मैं बताऊंगा बाद में, ठीक है। और आपको एक होमवर्क है, ठीक है, क्या करना है आपको, इस दर्रे का नाम मुझे बताना है कि इंडस river किस दर्रे से इंडिया में क्या करती है, अंदर जाती है। देखो हमारे यहाँ पे माउंटेन्स है तो इस माउंटेन्स को गैप कर देती है, मतलब यहाँ पे गार्ज बना देती है, कैन्यन जिसको बोलते हैं, ठीक है। ये कैन्यन यहाँ पे इसी तरह से फ्लो करती है river, तो ये कैन्यन यहाँ पे बनाने का काम कौन करता है, river. तो मुझे बताओगे कि इसका नाम क्या है और यहाँ से जब निकलती है तो इसका नाम क्या है। उसी तरह से मुझे सतलुज river का भी आप बताओगे नेक्स्ट वीडियो में। इन सारी चीजों के मुझे कमेंट नीचे आप करना है, ठीक है। इसके वीडियो के नीचे इनके आंसर के क्या करना है, कमेंट करना है, ठीक है।
चलिए एक पॉइंट और पूछा जा सकता है कि बताइए कि कौन सी river है जो चाइना, भारत और बांग्लादेश में फ्लो करती है। वो river ऐसी कौन सी river है जो चाइना में फ्लो करती है, भारत में फ्लो करती है और बांग्लादेश में फ्लो करती है? तो कौन सी river है? ब्रह्मपुत्र। ब्रह्मपुत्र चाइना में फ्लो करती है, फिर इंडिया में आती है और फिर बांग्लादेश में जाती है। वो कौन सी river है जो चाइना, इंडिया, पाकिस्तान में फ्लो करती है? तो ऐसी दो river है हमारे पास, Indus river है, ठीक है। Indus river कहाँ फ्लो कर रही है? चाइना में, चाइना से होते हुए कहाँ आती है? इंडिया में, और फिर पाकिस्तान में। उसी तरह से सतलुज पहले चाइना में, इंडिया में, फिर पाकिस्तान तक जाती है। देखो ये पाकिस्तान तक इसका है ना, ठीक है, पाकिस्तान तक जाती है। और मिठानकोट में कौन सी दो river मिलती है? चिनाब और Sindhu river, जिसको Indus river बोला जाता है, ठीक है। तो ये बात हो गई किसकी? Sindhu river की, Sindhu river की, ठीक है। Sindhu river में चिनाब river कहाँ से निकलती है, ब्यास, रावी, उनके लोकेशन आपको एक मैप में बनाने हैं। इसको मैप को, क्योंकि आप एक मैप में बना लोगे तो आप मैप को देखोगे, पढ़ोगे तो आपको ये पॉइंट ज्यादा क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए, तो इसके बाद अब हम कौन सी चीजें स्टार्ट करेंगे। आपको जो होमवर्क दिया गया है वो होमवर्क आपको करना है क्योंकि वो इम्पोर्टेंट है, ठीक है। ये कौन से मैं आपको अभी बता सकता हूँ, बट मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि आपको थोड़ी सी मेहनत करनी है, ठीक है, कि ये इसकी ये किस दर्रे से अंदर जाता है, किस दर्रे से बाहर आता है, सतलुज river का दर्रा क्या है, इस दर्रे का नाम क्या है, इस दर्रे का नाम क्या है, इस दर्रे का नाम क्या है, ठीक है। अगर आप एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपको ये सारे पॉइंट्स आने चाहिए, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स के आंसर आप मुझे कमेंट करोगे, ठीक है, कि इसके आंसर क्या है, ठीक है। और दो तीन प्रश्न है मेरे पास जिसको मैं आपको पूछूंगा अभी और आपको उसके आंसर मुझे देने होंगे, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है कि बताइए K2 किस श्रेणी पे है, किस पर्वत पे है, ठीक है। K2 किस पर्वत पे है। ट्रांस हिमालय के अंतर्गत कौन कौन से पर्वत आते हैं, कौन कौन सी श्रेणी आती है। बृहद हिमालय की लंबाई बताइए, थर्ड क्वेश्चन, बृहद हिमालय की लंबाई बताइए। नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी का नाम बताइए, नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी का नाम बताइए। महाराष्ट्र की सबसे ऊंची चोटी का नाम बताइए। ये सब पिछले lecture में हुआ है, अगर आपने lecture ध्यान से देखा होगा तो आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। डोडा बेटा। और पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी का नाम बताइए, पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी का नाम बताइए और उसकी लंबाई मुझे बताइए, ठीक है। और क्वेश्चंस, हाँ इतने क्वेश्चंस के आंसर मुझे दीजिए, फिर मैं नेक्स्ट वीडियो में और आपके लिए क्वेश्चंस लाऊंगा, ठीक है।
एक पॉइंट बच गया, ये जो 6 river है, ठीक है, पहला कौन सा? Sindhu river, Jhelum, Chenab, Indus, Sindhu river, Jhelum, Chenab, Ravi, Sutlej, ठीक है, और व्यास। ये 6 river है हमारे पास ना, सिंधु, झेलम, 2 3, चिनाब, रावी, व्यास, सतलज, ठीक है। 1960 में एक Sindhu river समझौता हुआ था। Sindhu river समझौता, वो Sindhu river समझौता क्या था? Sindhu river समझौता 1960 में हुआ था। उसमें ये कहना था क्योंकि यहाँ पे इंडिया में क्या था, इंडिया से ही सारी river होके जा रही थी, इंडिया से ही सारी river होके पाकिस्तान में जा रही थी, तो पाकिस्तान की अधिकतर river इंडिया से होके जाती है। तो अगर हम इंडिया में बांध बना के सारे पानी को रोक लेंगे तो पाकिस्तान में तो सूखा पड़ जाएगा, ठीक है। इसलिए 1960 में एक समझौता हुआ, सिंधु समझौता कहते हैं। उस समझौते के तहत ये बात हुई थी कि इन छह नदियों में से तीन नदियों का पूर्व, तीन नदियां पूर्व, तीन नदियां दक्षिण साइड पे, ठीक है। ये तीन नदियां कौन कौन सी? रावी, व्यास और सतलज। रावी, व्यास और सतलज, रावी, व्यास और सतलज, इन तीनों river का पानी इंडिया यूज करेगा। इसको लिख लीजिए पॉइंट को, ठीक है। पहला क्या, और हाँ, और यहाँ पे चिनाब, रावी और रावी, व्यास और सतलज, रावी, व्यास और सतलज या सतलुज बोल सकते हो, ठीक है। रावी, व्यास और सतलुज river का पानी कौन यूज करेगा? इंडिया। कितना परसेंट यूज करेगा? 80%। 80% रावी, व्यास, सतलुज का पानी यूज करेगा 80% और 20% जाने देगा, ठीक है। ये बात हो गई 1960 में पहली, ठीक है। सेकंड बात क्या हुआ? सेकंड पॉइंट ये था कि ऊपर की जो तीन river है, ऊपर के तीन river है, चिनाब, झेलम और इंडस river, ठीक है। इन तीनों river का पानी यहाँ पे इंडिया कितना इसको यूज करेगा? इसको इंडिया 80% यूज करेगा और 20% किसके लिए छोड़ेगा? पाकिस्तान के लिए, ठीक है। ऊपर की जो तीन river है, चिनाब, झेलम और Indus river, Sindhu river, Chenab river और झेलम, इनको इंडिया 20% यूज करेगा और 80% किसके लिए छोड़ेगा? पाकिस्तान के लिए। ये बात हुई थी 1960 के समझौते में, ठीक है। इतनी बात हुई थी किसके? 1960 सिंधु समझौता जिसको बोला जाता है, ठीक है। और उसी समझौते के तहत आज भी काम किया जा रहा है, ठीक है। उनके लिए पानी हम ये यूज कर रहे हैं, उनको ये दे रहे हैं थोड़ा थोड़ा, ठीक है, 80-20% के हिसाब से, ठीक है। तो ये बात हो गई किसकी?
1960 के समझौते की। कुछ river ऐसी भी है, यहाँ पे ध्यान दीजिए, मैंने आपको बताया कि इंडस की सहायक नदियां कौन कौन सी है, ठीक है। तो इंडस की सहायक नदियां हम लोगों ने देखा, ये किस तरफ से मिल रही है, बाएं तरफ से मिल रही है। दाएं तरफ से भी मिलने वाली छोटी छोटी नदियां हैं जो कि एग्जाम में पूछा जा सकता है, एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। अभी तो अब अगर पूछ ले कि बताइए इंडस में ऐसी कौन सी river है जो दाहिने साइड से मिलती है, दाएं साइड से मिलती है, तो आपको तो नहीं पता है। तो दाएं साइड से कौन सी river मिलती है और बाएं साइड से छोटी छोटी नदियां हैं, छोटी छोटी नदियां हैं, ये सब तो बड़ी river है, बट अगर आप हायर स्टैंडर्ड के एजुकेशन मतलब एंट्रेंस एग्जाम दे रहे हो तो आपको छोटी नदियां भी पूछ सकते हैं। तो इंडस river से आप लिखेंगे पहला पॉइंट, इंडस river से दाएं से मिलने वाली नदियां और बाएं से मिलने वाली नदियां, ठीक है। तो इंडस से बाएं तरफ से मिलने वाली नदियां कौन कौन सी है, देखो एक दर्रे का नाम यहाँ पे मैंने आपको बता दिया है, ठीक है, सतकिला दर्रा। ये कौन सा दर्रा है, सतकिला। सतलुज river सतकिला दर्रे से होकर एंट्री मारती है, ठीक है। तो ये तो पॉइंट हो गया आपके लिए। अब आपको दो तीन और ढूंढना है तो आप उसको ढूंढ के रखिए, ठीक। पहले बाएं तरफ से पढ़ते हैं, ठीक है, पहले बाएं, छोटी river है, ये सब तो आपको लिखना ही है, बाएं तरफ से तो ये मिल ही रहे हैं, ये सब बाएं तरफ से ही मिल रहे हैं, बट छोटी river को भी आप लिखोगे। पहला होता है जास्कर, दूसरा है स्यांग, तीसरा है सिगार और फिर है गिरगिट। ये छोटी छोटी नदियां हैं, जास्कर, स्यांग, सिगार और गिरगिट। अब दाएं तरफ से मिलने वाली नदियां कौन कौन सी है, ठीक है, दाएं तरफ से श्लोक, काबुल, ठीक है, श्लोक, काबुल, कुर्रम, गोमल, ठीक है। बाएं तरफ से जास्कर, स्यांग, सिगार और गिरगिट। ये कौन सी river है बाएं तरफ से मिलने वाली? श्योक, काबुल, कुर्रम और गोमल। ये कौन कौन सी दाएं तरफ से मिलती है? दाएं तरफ से मिलने वाली नदियां कौन कौन सी है? श्योक, काबुल, कुर्रम और कोबल, ये दाएं तरफ से मिलती है। बाएं तरफ से छोटी नदियां, छोटी नदियों की बात हो रही है, जास्कर छोटी नदियां। बाएं तरफ से कौन कौन सी नदियां मिलती है? जास्कर, स्यांग, सिगार और गिरगिट। ये कहाँ से मिलती है? दाएं तरफ से। बाएं तरफ से श्योक, काबुल, कुर्रम और कोमल। ये सारी नदियों को आपको लिखना है, ठीक है। 2 से 3 बार आप देखो याद हो जाएगा, ठीक है। 3 से 4 बार इसको लिख लो तो और अच्छे से याद हो जाएगा, ठीक है। तो ये सब बात किसकी हो गई?
इंडस river की, ठीक है। और एक पॉइंट आप अगर आपको झेलम में लिखना है तो आप ये लिख सकते हो कि झेलम river समर्पण करने वाली river है, ऐसे ऐसे करने वाली river है, ठीक है। मतलब उसका अगर डायरेक्शन आप देखोगे तो इस तरह से सांप की तरह बना हुआ है, ठीक है, इसकी तरह से ऐसे समर्पण करने वाली river है। क्यों? क्योंकि इसकी जो यहाँ पे लंबाई है ये क्या हो जाता है, ढाल बहुत ज्यादा ढलान नहीं है, एकदम सरफेस एकदम समतल है, तो इसके वजह से इसको ज्यादा गति नहीं मिल पाती है और ये ऐसे सर्पण की तरह निकलती है, ठीक है। जहां जहां पे इसको ढलान हल्का हल्का मिलता है उसी तरह से ये निकलते हुए चली जाती है। तो एग्जाम में पूछेगा समर्पण करने वाली कौन कौन सी river है, तो झेलम है, ठीक है। इसको ऐसे लिख सकते हो आप, झेलम नदी कश्मीर घाटी से गुजरती है और झेलम नदी विसर्पण करने वाली एकमात्र river है, ठीक है। आप इसको ऐसा लिख सकते हो, तो आप इसको ऐसा ही लिखेंगे, ठीक है। तो ये बात हो गई इंडस river की पूरी तरह से। अब इंडस river कंप्लीट हो गया। अब इसके बाद हम गंगा और ब्रह्मपुत्र river के बारे में पढ़ेंगे। किसके बारे में पढ़ेंगे? गंगा और ब्रह्मपुत्र river के बारे में, ठीक है। तो इसको आप अच्छे से देख लेंगे। अगर आपको अभी भी कुछ लगता होगा कि कुछ पॉइंट छूट गए हैं, या फिर मुझे भी अगर याद आया कुछ ऐसे पॉइंट छूटे हैं जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो मैं नेक्स्ट lecture में आपको बताऊंगा। या फिर कुछ आपको नहीं समझा रहेगा तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। और एक चीज, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर लीजिए, क्योंकि एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है, मैं आपको सारी चीजें प्रोवाइड करने वाला हूँ, ठीक है। आप बेझिझक क्या कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो, ठीक है। एक बार आप सब्सक्राइब कर दोगे तो आपके पास नोटिफिकेशन जल्दी से पहुंच जाएगा, ठीक है। और कोई भी मैं न्यू वीडियो डालूंगा, कोई न्यू मैसेज होगा आपके लिए, तो वो सारी चीजें आपको जल्दी मिल जाएंगी, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। या मैं गंगा स्टार्ट कर सकता हूँ या मैं ब्रह्मपुत्र स्टार्ट कर सकता हूँ, दोनों में से एक कोई स्टार्ट करेंगे। इसको तीन भाग में कोशिश करेंगे कि दो भाग में हो जाए, अगर नहीं हो पाए तो तीन भाग में डिवाइड करके पढ़ेंगे। जैसे हमारा ये हिमालय खत्म होगा, हिमालय river, उसके बाद हम प्रायद्वीपीय river पे आएंगे और सबके सबको एकदम डीपली स्टडी करेंगे, उनकी सहायक नदियों से लेके उनके ओरिजिन तक, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है।